अरे ऐसे क्यों बैठे हो, आ जाओ ना स्विमिंग पूल में नहाते हैं, इसी बहाने क्रिमिनल नहा लेगा। साला बरसों से नहीं नहाया है। अबे साले सर्दियाँ चल रही है इसलिए नहीं नहाता मैं, जुकाम हो जाएगा।
हाँ भाई, सर्दियों में कोई ना नहाता से, यो तो आम बात से।
वैसे गाइस डाकू आडम का सीजन 2 आ चुका है, वीडियो का लिंक कमेंट में है, नहीं देखा तो देख लेना, बहुत ही ज्यादा मजेदार है। मैं तो रोज ठंडे पानी से नहाती हूँ, मुझे कभी जुकाम नहीं होता। हाँ ग्रैनी, क्योंकि तुम तो वाटरप्रूफ हो। अरे वैसे ये हेलीकॉप्टर किसका पड़ा है?
वो तो पता नहीं भाई किसका से।
अरे तो फिर कौन लाया ये हेलीकॉप्टर यहाँ?
मैं लाया सू भाई।
पर बाबू मोसाई आप तो बोल रहे थे पता नहीं किसका है ये।
हाँ भाई, वो तो सच में ना पता किसका से, मन्ने तो यो दिख गया इसीलिए उठा लिया।
हाँ भैया, ऐसे ही मेरे लिए बिमल भी उठा लिया करो।
ठीक से बहना, अभी कौन कॉल कर रिया से? हाँ भाई बोलो।
मैं डाकू बोल रहा हूँ, सबसे बड़ा डाकू।
रे भाई झूठ मत बोल, के फेंक रिया से? डाकू तो एक ही से, वो हूँ मैं।
नहीं, तू तो नकली डाकू है।
साले मारे से ना भिड़, मार दूंगो, समझा?
दम है तो आजा, लोकेशन भेजता हूँ, पता चल जाएगा।
हाँ भाई अभी आता सू, साला मेरे से पंगा ले रिया से, आज तो इसे जिंदा ना छोड़ूंगो।
अरे डाकू सासा अभी कहाँ गए? बिमल लेने गए होगे अपनी बहना के लिए।
साला जानता ना से किससे पंगा ले लिया, अब पछताएगो। अच्छा तो तू से वो, पर तू डाकू नहीं जोकर लगता से।
हाँ, मैं डाकू तो नहीं, पर मैं सबका बाप हूँ।
अच्छा भाई तो फिर क्यों बोल रिया था मैं डाकू सू?
क्योंकि मैं तुझे फंसाना चाहता था और तू फंस भी गया।
ओए बुया पास बंडल, तू फंस चुका है, हमने तेरा कॉल ट्रेस किया था। ओए
वाह, तुम लोगों ने बढ़िया चालाकी की।
ओए पर तू कोई चालाकी मत करना, तू फंस चुका है, खुद को हमारे हवाले कर दे।
कितने नादान हो तुम, सबको लगता है कि तुमने मुझे फंसाया, पर ऐसा नहीं है, मैंने तुम सबको फंसाया है, क्योंकि मैं एक साथ दो शिकार करना चाहता था।
ओए क्या करने वाला है तू?
वही जो मैं अपने दुश्मनों के साथ करता हूँ।
ओए नहीं, ओए ओए,
तो मरने के लिए तैयार हो जाओ।
अरे कोई इसको रोको जी।
मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं अनहोनी हूँ।
रे मन्ने भी मारना चाहता से के तू?
नहीं, तुम्हारे लिए तो मैंने कुछ और सोचा है।
अरे के करने वाला से मारे साथ तू?
मैं तुझे सबसे ताकतवर डाकू बनाने वाला हूँ।
आज फ्री फायर वर्ल्ड में एक चौंका देने वाली खबर निकल के आई है, जहां पर एक लाल हल्क ने मचाया है आतंक। दिन दहाड़े सबकी गाड़ियां कर रहा है चोरी। ये हल्क आपको कहीं भी मिल सकता है, दौड़ता हुआ आएगा और अगर आपकी कार उसे अच्छी लगी तो वो कार के साथ आपको भी उठा ले जाएगा। पर ये यहीं तक नहीं रुका, इसने आज शाम को फ्री फायर वर्ल्ड की बैंक को भी लूट लिया। इसके बढ़ते आतंक को रोकने के लिए पुलिस और आर्मी तैनात हो चुकी थी, पर ये लाल हल्क बहुत ही खूंखार निकला, एक ही पंच में पूरे ट्रक को उड़ा दिया।
अरे मैं तो इस हल्क का फैन हो गया। हाँ सही कहा, लगता है ये डाकू चाचा का मेले में बिछड़ा हुआ भाई है। हाँ इससे याद आया, डाकू चाचा कहाँ पर है, कहीं दिखाई नहीं दे रहे। अरे वो कल बीमल लेने गए थे मेरे लिए, अभी तक नहीं लौटे। अरे कोई डाका वाका डालने सड़े गए होंगे, उनका थोड़ी ना कोई शेड्यूल होता है।
अरे सासा बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई। वैसे आप ये सही कर रहे हो, आपको अभी बॉडी बनाने की ही ज़रूरत है।
अबे क्या तू सुबह सुबह बकवास कर रहा है, क्या गड़बड़ हो गई वो बता।
अरे हल्क वापस आ गया है और भी ताकतवर होके, अब तो आपको वो नहीं छोड़ेगा।
क्या मजाक कर रहा है, मुझे पक्का याद है कल मैंने उसे मार दिया था, तो वापस नहीं आ सकता वो।
अरे यकीन करो वो सच में आ गया है, बहुत ही खतरनाक दिखता है अब तो।
तू सच बोल रहा है क्या? मुझे तो पक्का याद है मैंने उसे कल मार ही दिया था।
पर सासा यार मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगा।
हाँ ठीक है चल, तो तू एक बात बता कि तुझे पता कैसे चला कि ये हल्क जिंदा है?
अरे मैं न्यूज़ चैनल देख रहा था तो उसी में हल्क का वो बता रहे थे कि हल्क वापस आ गया है और फिर से आतंक फैला रहा है, एक साथ तीन तीन बंदों को मार रहा है।
ऐसी बात है, तब तो कोई ना कोई बहुत बड़ी गड़बड़ हुई है।
हाँ सासा एक काम करो, टोनी भाई को कॉल लगाओ, उनसे बात करो तभी कुछ पता चलेगा।
हाँ सही कहा, अभी टोनी को कॉल लगाता हूँ।
ये लो आडम का ही कॉल आ गया। हेलो आडम, मैं तुम्हें ही कॉल करने वाला था, एक ज़रूरी बात बतानी थी।
हाँ मैं वही जानने के लिए तो कॉल किया हूँ, ये हल्क का क्या सीन है?
हाँ वही वही, मैं तुम्हें हल्क के बारे में ही बताने वाला था।
हाँ यार बताओ ये क्या हो रहा है, कल तो मैंने हल्क को मार दिया था तो वापस कहाँ से आ गया?
असल में ये वो वाला हल्क नहीं है जिसको तुमने कल मारा था।
अच्छा ये बात है, तो फिर ये नया हल्क कहाँ था, अब तक दिखाई नहीं दे रहा था।
अरे वो नहीं दिख सकता था क्योंकि ये वही वाला हल्क है।
अरे क्या बात कर रहे हो, अभी तो तुम ये बोल रहे थे कि ये वो वाला हल्क नहीं है, अभी बोल रहे हो कि ये वही वाला हल्क है।
हाँ मुझे पता है ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है।
छोड़ो, एक काम करते हैं, मैं और Neon Criminal तुम्हारे घर आते हैं, फिर तुम हमें पूरी बात बताना।
अरे नहीं नहीं, मैं अभी घर पे नहीं हूँ, मैं बहुत ही दूर आ चुका हूँ कुछ काम के लिए। अरे मैं अपने सूट में कुछ टेस्ट करना चाहता था, इसीलिए मैं पहाड़ों पे आया हूँ। एक काम करो, तुम जल्द से जल्द इधर आ जाओ।
अरे वहाँ पहुँचने में तो कम से कम 2-3 घंटे लग जाएंगे।
नहीं, इतना टाइम नहीं है, तुम्हें आधे घंटे में ही पहुँचना पड़ेगा।
अरे टोनी, ये तो नहीं हो सकता, एक काम कर, हम बीच में मिलते हैं।
अरे हो सकता है सासा, हो सकता है। डाकू सासा का हेलीकॉप्टर कब काम आएगा।
बात तो सही है टोनी, हम 10-15 मिनट में ही पहुंचते हैं।
हाँ ठीक है, आ जाओ, मैं सबसे ऊंचे पहाड़ पे खड़ा हूँ।
हमें चुपके से इस काम को अंजाम देना पड़ेगा। अगर डाकू चाचा को पता चल गया कि हमने उनका हेलीकॉप्टर चुराया था तो वो हमको छोड़ेंगे नहीं।
अरे नहीं नहीं, आप डाकू सासा की चिंता मत करो, वो तो अभी घर पे नहीं है।
अच्छा, तो फिर कहाँ गए हैं वो?
वो तो किसी को नहीं पता, कल शाम से वो कहीं गायब हो गए हैं, अभी तक वो लौटे नहीं है।
अबे क्या बात कर रहा है, कहीं किडनैप तो नहीं हो गए ना?
क्या बात कर रहे हो सासा, किडनैप करने वाले को थोड़ी कोई किडनैप कर सकता है।
हाँ सही बात कही तूने।
टोनी भाई ये देखो, हम आ गए।
अरे वाह क्या बात है, तुम तो बहुत ही जल्दी आ गए।
वैसे ये हेलीकॉप्टर किसी का चुरा के तो नहीं आए हो ना? नहीं, चुराया नहीं बोल सकते। हाँ वैसे चुराया है पर कुछ घंटे के लिए ही।
अरे कुछ समझ में आए ऐसा तो बोल। अरे छोड़िए इसकी फालतू बातों को, आप बताइए क्या गड़बड़ हो गई है?
हाँ सही कहा, एक बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो गई है, क्या ही बताऊँ। क्या हो गया यार, बताओ ना।
असल में अभी जो ये हल्क है वो तुम्हारे डाकू चाचा है। क्या बकवास है ये, कुछ भी।
नहीं, डाकू सासा कोई सुपर हीरो नहीं है, ना ही तो सुपर विलन है, वो सुपर डाकू है यार।
हाँ मुझे पता है, इस बात को हजम करना थोड़ा मुश्किल है, पर यही सच्चाई है। अच्छा आप वैसे कुछ बता रहे थे कि ये वाले हल्क का कुछ पिछले वाले हल्क से ताल्लुक है।
हाँ हाँ सही कहा, मैं तुम्हें पूरी बात बताता हूँ। ये जो फर्स्ट बुया पास बंडल है उसी ने ही हल्क को बुलाया था। तो कल जब तुमने हल्क को मार दिया तो बुया पास बंडल ने उधर आके हल्क में से उसकी शक्तियाँ निकाल ली थी, और फिर कल वो सारी शक्तियाँ तुम्हारे डाकू चाचा के अंदर डाल दी और पूरा कंट्रोल उसने उसके हाथों में ले लिया है। तो डाकू चाचा वही करेगा जो वो बुया पास बंडल चाहेगा।
अरे ये तो बहुत ही बड़ी समस्या हो गई, हमें अब डाकू चाचा का सामना करना पड़ेगा।
चिंता मत करो, मैंने अपने सूट को अपग्रेड किया है, ये आराम से 10 हल्क का सामना अकेला कर सकता है।
वाह तब तो सही है, फिर हम रोक पाएंगे डाकू चाचा को।
हाँ पर मैं तुम्हें पहले ही बता देता हूँ कि तुम हल्क को मारोगे तो असर तुम्हारे डाकू चाचा पे भी होगा। अच्छा इसका मतलब कि हमने हल्क के हाथ पैर तोड़ लिए तो डाकू चाचा के भी टूट जाएंगे। हाँ तुम बिल्कुल सही समझे।
हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, क्रिमिनल तू हेलीकॉप्टर ले ले, मैं सूट ले लेता हूँ।
आदम काम खत्म करके जल्दी इधर आ जाना, मैं नहीं चाहता हूँ कि ये सूट गलत हाथों में पड़े।
हाँ हाँ, बस एक ही बार तो गलती हुई थी, तुम साला बार बार सुनाते रहते हो। चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा तुम्हारे सूट को।
अरे मुझे सूट की नहीं पड़ी, ऐसे सूट तो बहुत है मेरे पास, तुम्हारे लिए बोल रहा हूँ। सासा, आपको लगता है कि आप डाकू सासा को मार पाओगे?
सही कहा क्रिमिनल, वो मेरे से बड़े हैं, मैं डाकू चाचा को नहीं मार सकता यार, बहुत ही बड़ी मुश्किल में फंस गया हूँ मैं।
अगर आपने उन्हें नहीं मारा तो पक्की बात है वो तो आपको मार ही देंगे।
डाकू हल्क चाहता है कि यहाँ पर जितने भी प्लेन है वो सारे मुझे दे दिए जाए, वरना मैं मार के सारे छीन लूंगा।
नहीं, हम नहीं दे सकते, चले जाओ यहाँ से।
मौत से डरने लगता क्या? एक इशारे पे मेरे ये आदमी तुम्हारा क्या हाल करेंगे तुम सोच भी नहीं सकते।
अरे तू तो अपने गुंडों के दम पे उछलता है, तू तो कायर है।
बच्चों गलत कर रहे हो, तुम तीनों को तो मैं अकेला एक साथ पीट सकता हूँ।
अरे कुछ नहीं कर सकता तू अपने आदमी के बिना, समझे?
ये बात है तो अब देखो मैं अकेला तुम्हारा क्या हाल करता हूँ।
अरे जान बचा के भागो, ई तो ऊ मोस्ट वांटेड हल्क है।
अरे इस पे तो गोलियों का कोई असर नहीं होगा भाई लोग, अपनी जान बचा के भागो।
क्या हुआ, इतनी जल्दी हवा निकल गई? बहुत कायर कायर बोल रहे थे, अब क्या हुआ? बड़े आए मुझसे पंगा लेने वाले, मुझे मारने वाला अब तक कोई पैदा नहीं हुआ।
ये रहे, मिल गए डाकू चाचा, एयरपोर्ट पे है।
हाँ सासा, पक्का वो प्लेन छुड़ाने आए होंगे इधर।
हाँ क्रिमिनल, अब यहाँ खतरा हो सकता है, तू चला जा यहाँ से, मैं इनको देख लूँगा।
ठीक है, बाकी गाइस क्या कर रहे हो यार, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दो ताकि हमारे ऐसे ही नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
यह क्या, टीन के डब्बे, तू वापस आ गया मार खाने?
अरे गेंडे, कल का सबक तू भूला नहीं है क्या?
मैं हरा नहीं हूँ, अब लाल हो गया हूँ, तुझे भी मार मार के लाल कर दूंगा।
कोई माई का लाल ऐसा पैदा नहीं हुआ है।
बहुत डायलॉग बाजी करता है रे तू।
एक सेकंड, असल में तुम तो डाकू चाचा होने चाहिए।
हाँ समझ ले, 50-50 है हम दोनों।
देखो मैं तुम्हें तो पीटना चाहता हूँ पर डाकू चाचा को नहीं पीट सकता, तो प्यार से बोल रहा हूँ, हार मान लो और ख़त्म करो सारी बातें।
अरे बहुत बोलता है रे तू, पिछली बार तो मैं अकेला था, अब देख हम कितने सारे लोग हैं।
देखो मैं फालतू में सबको पीटना नहीं चाहता हूँ, तो प्यार से बोल रहा हूँ, ख़त्म करो और डाकू चाचा को नॉर्मल कर दो।
वो तो कभी नहीं होगा भाई लोग, टूट पड़ो इस पे।
अरे सोचा था कि आज मारपीट नहीं करूँगा, पर क्या करूँ, मेरा दिन ही ऐसे शुरू होता है।
अरे मारो साले को, ये एक अकेला हमारा क्या बिगाड़ेगा।
सालो तुम मुझे जानते नहीं हो, तुम्हारे जैसे हजार भी आ जाएंगे तब भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे।
अरे ये तो बहुत ही ताकतवर से हो।
समय आ चुका है इस खेल को खत्म करने का।
बहुत हो गया, अब तो तू मेरे हाथों ही मरेगा।
तुम डाकू चाचा की बॉडी में हो, इसलिए मैं तुम्हें नहीं मार सकता।
क्या हुआ टीन के डब्बे, इतने में ही तेरी हवा निकल गई।
साले दम है तो निकल जा डाकू चाचा की बॉडी से बाहर, फिर मैं बताता कि मैं क्या कर सकता हूँ, समझा?
ये क्या अपने डाकू चाचा को मारोगे तुम?
मुझे पता है डाकू चाचा इतने तो कठोर है कि मेरा ये वाला वार सह सकते हैं, पर तू नहीं सह सकता। बहुत हो गया तेरा, अब तो मैं तुझे मार ही दूंगा।
क्या हुआ, रुक क्यों गए? सही कर रहा है, मार दे मुझे।
नहीं नहीं, ये डाकू चाचा का बॉडी है, मैं इसे नहीं मार सकता।